हलो दोस्तों वीडियो में आपका स्वागत है और आज हम आगे हैं राम घाट तो ये शिप्रा नदी के तट पर तो ये नदी आती है उज्जेन में यहाँ पर संसेट के टाइम पर होती है आरती तो पार्किंग से राम घाट की और जाते वक्त आपको बहुत सारे दुकान भी देखने को मिलेंगे यहाँ पर आपको महाकाल लिखे हुए कपड़े भी मिल जाएंगे राम घाट महाकालेश्वर मंदिर से सिफ एक किलोमेटर दूर है और उज्जेन रेलवे स्टेशन से तीन किलोमेटर की दूरी पर है हमने महाकालेश्वर मंदिर, कालभहरो मंदिर और महाकाल लोग का भी वीडियो बनाया है तो अगर आपको वीडियो देखने तो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक्स मिल जाएंगे तो हम पहुँच गए है राम घाट पर आप देख सकते हो यह है शिप्रा नदी तो शिप्रा नदी के तट पर बहुत सारे घाट आते है और उन में से सबसे फेमस है राम घाट उज्जेन में कुल चोरासी शिव मंदिर है और उन में से बहुत सारे शिव मंदिर आपको इस राम घाट में देखने को मिलेगे रामघाट का हिंदूों के लिए अत्याधिक धार्मिक महत्व है क्योंकि यह उन चार सानों में से एक है जहां हर बारा साल में कुम्ब मिला लगता है ऐसा माना जाता है कि भगवान विश्णु ने रामघाट पर अमृत की कुछ बूंदे टपकाई थी इसे कुम्ब समारों के संबन में सबसे पूराने स्नान घाटों में से एक माना जाता है दुनिया के सबसे बड़े धार्मिक त्यवारों में से एक माना जाने वाला कुम्ब मेला हिंदू धर्म में अनुनाईयों के बीच एक बहुत महत्वर रखता है जो इस तथ्य से स्पष्ट है कि मेले में लगबग दो करोड लोग शामिल होते है राम घाट पर मंदिरों की एक विस्टु शुंकला स्थित है जिन में से चित्रगुप्त का मंदिर सबसे प्रतिश्टित है यहां पर और भी बहुत सारे मंदिर है तो चलिए वो हम आपको दिखाते है करेंड़ है झाल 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 कर दो कर दो कर दो कर दो झाल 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 झाल